भाई और बहनों, दशकों तक हमारे देश में Connectivity को बहुत सीमित दायरे में देखा गया। कोई व्यक्ति एक जगह से दूसरी जगह कैसे पहुंचे, सब इस, इसी को Connectivity माना जाता था। इसमें भी भारत की क्या स्थिति थी, ये असम और नॉर्थ ईस्ट के आप लोग भली भांति जानते हैं। पिछले नौ वर्षों में हमने Connectivity को लेकर उस पुरानी अप्रोच को ही बदल दिया है। आज हमारे लिए Connectivity चार दिशाओं में एक साथ काम करने वाला महायज्ञ है। आज जिस Connectivity पर Connectivity पर देश काम कर रहा है, उसके चार आयाम हैं। Physical connectivity, digital connectivity, social connectivity और कल्चरल Connectivity. साथियों, आज यहां इतना शानदार आयोजन हुआ है और इसलिए पहले मैं कल्चरल Connectivity की बात करता हूं। बीते वर्षों में भारत में कल्चरल Connectivity को लेकर अभूतपूर्व काम हुआ है, वरना कौन कल्पना कर सकता था कि असम के महान योद्धा लाचित बोरफुकन की 400वीं जयंती पर दिल्ली में इतना विशाल कार्यक्रम होगा। यहां असम से भी उसमें सैकड़ों लोग गए थे और मुझे उनसे बातचीत करने का अवसर भी मिला था। साथियों, वीर लाचित बोरफुकन हो या फिर रानी गाइडिनलियू हो, चाहे काशी तमिल संगमम हो या सौराष्ट्र तमिल संगमम हो, चाहे केदारनाथ हो या कामाख्या हो, चाहे डोसा हो या फिर डोईसिरा हो, आज भारत में हर विचार, हर संस्कृति का एक दूसरे से कनेक्ट बढ़ाया जा रहा है। हिमंता जी ने अभी गुजरात में माधोपुर मेला होकर भी आए हैं। कृष्ण रुक्मणी का ये बंधन भी पश्चिमी भारत को नॉर्थ ईस्ट से जोड़ता है। यही नहीं, मोगा सिल्क, तेजपुर लेसू, जोहा राइस, बोका साउल, काजी नेमू जैसे अनेक उत्पादकों के बाद हमारा गामोसा को भी जीआई टैग मिला है।
ये भी असमिया कला हमारे बहनों के श्रम उद्यम को बाकी देश तक पहुंचाने का प्रयास है। भाइयों और बहनों, आज देश की अलग-अलग संस्कृतियों का संवाद पर्यटन से भी हो रहा है। टूरिस्ट जहां जाते हैं वहां सिर्फ पैसे ही खर्च नहीं करते, बल्कि वहां के कल्चर को भी अपने साथ यादों में लेकर के जाते हैं। लेकिन नॉर्थ ईस्ट में फिजिकल Connectivity का जो अभाव रहा, उसमें अलग-अलग कल्चर में कनेक्ट कैसे हो पाता? इसलिए हमारा जोर रेल, रोड और हवाई मार्ग के Connectivity पर भी है। पिछले 9 वर्षों में हमने तेज गति से उन लोगों तक Connectivity का विस्तार किया है जो लंबे समय तक डिस्कनेक्टेड रहे। आज नॉर्थ ईस्ट के भी ज्यादातर गांव ऑल वेदर रोड से कनेक्ट हो, कनेक्टेड हैं। पिछले 9 वर्षों में नॉर्थ ईस्ट में कई नए एयरपोर्ट बने हैं। पहली बार कॉमर्शियल फ्लाइट की लैंडिंग हुई है। पिछले 9 वर्षों में ब्रॉडगेज ट्रेनों की पहुंच मणिपुर और त्रिपुरा तक गई है। आज पहले के मुकाबले 3 गुना तेजी से नॉर्थ ईस्ट में नई रेल लाइनें बिछाई जा रही है। आज पहले के मुकाबले नॉर्थ ईस्ट में करीब 10 गुना तेजी से रेल लाइनों का दोहरीकरण हो रहा है। आज ही यहां रेलवे के 5 प्रोजेक्ट्स का लोकार्पण हुआ है। एक साथ 5 प्रोजेक्ट्स नॉर्थ ईस्ट में, इन पर 6000 करोड़ रुपए से अधिक का निवेश हुआ है। यह असम सहित नॉर्थ ईस्ट के बहुत बड़े हिस्से के विकास को गति देने वाला है। असम के एक बड़े हिस्से में पहली बार रेल पहुंच रही है। रेल लाइनों के दोहरीकरण से असम के साथ-साथ मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा और नागालैंड तक आवाजाही आसान होगी। इससे मालगाड़ियां भी अब अनेक नए क्षेत्रों तक पहुंच पाएगी। इससे आस्था और पर्यटन के अनेक स्थलों तक आना जाना और भी आसान हो जाएगा। भाइयों और बहनों, मुझे आज भी याद है जब मैं साल 2018 में बोगीबील ब्रिज के लोकार्पण के लिए आया था, ढोला सदिया भूपेन हजारिका सेतु के लोकार्पण का भी सौभाग्य मुझे मिला था। हम न सिर्फ दशकों से अधूरी परियोजनाओं को पूरा कर रहे हैं, बल्कि नए प्रोजेक्ट पर भी तेजी से काम कर रहे हैं। ब्रह्मपुत्र पर सेतुओं का जो नेटवर्क पिछले नौ वर्षों में तैयार हुआ है, उसका भरपूर लाभ आज असम को मिल रहा है। आज भी जिस सेतु पर काम शुरू हुआ है, इसे ख्वालकुशी से सिल्क उद्योग को बहुत बल मिलने वाला है। साथियों, पिछले नौ वर्षों में हमारी डबल इंजन की सरकार ने जिस तरह सोशल Connectivity पर काम किया है, उसने करोड़ों लोगों का जीवन आसान बनाया है। स्वच्छ भारत मिशन की वजह से आज लाखों गांव खुले में शौच से मुक्त हो चुके हैं। पीएम आवास योजना से करोड़ों लोगों को घर मिला है। सौभाग्य योजना से करोड़ों घरों को रोशनी मिली है। उज्ज्वला योजना ने करोड़ों माताओं बहनों को धुएं से मुक्ति दिलाई है। जल जीवन मिशन की वजह से करोड़ों घरों तक नल से जल पहुंचने लगा है। डिजिटल india और सस्ते डेटा ने देश के करोड़ों लोगों को उनके मोबाइल पर अनेकों सुविधाएं ला, ला करके उनकी हथेली में रख दी है। ये सभी घर, ये सभी परिवार आकांक्षी भारत का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। यही भारत की वो ताकत है जो विकसित भारत के सपने को साकार करेगी।